हेलो फ्रेंड्स, आज हम class 6 का फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, food where does it come from. इसका पूरा हिंदी में डिस्क्रिप्शन बताऊंगी मैं, ओके। तो सबसे पहले देखेंगे कि Food कहाँ से प्राप्त होता है और इसकी Food Varieties क्या होती हैं। तो एक्टिविटी 1 में Food Varieties दी है, जैसे कि ये दिया गया है यहाँ पर, ये देखिए इस चित्र में इडली सांभर और ये चटनी बनाई हुई है। ये सारा साउथ इंडिया में का Food है, ठीक है। ये जो फिश है, फिश कहाँ पे का Food है, जहाँ पे समुद्र होते हैं पास में, वहाँ पे अधिकतर लोग फिश का यूज़ करते हैं एज ए Food. तो बंगाल में हो सकता है, महाराष्ट्र में हो सकता है, इस तरह से जहाँ भी समुद्र किनारे होंगे वहाँ पर अधिकतर फिश का Food यूज़ किया जाएगा, ठीक है। दूसरा दाल, दाल तो ऑब्वियसली हर जगह ही बनाई जाती है, लेकिन ये साउथ सॉरी नॉर्थ में ज़्यादा खाई जाती है, ठीक है। इस तरह से सरसों का साग है, सरसों का साग पंजाब में साइड में लिया जाता है, मक्के की रोटी, तो ये अलग-अलग डिफरेंट Food Varieties हो गई। मतलब एक ही टाइम में अलग-अलग Food Varieties अलग-अलग लोगों ने खाई होगी तो वो Food Variety होगी। अलग-अलग चीज़ें हैं, उनके Ingredients भी अलग-अलग होते हैं। अब हम देखते हैं कि Ingredients क्या हैं। Ingredients क्या होते हैं? कोई भी Food आइटम को बनाने में जिन चीज़ों का यूज़ होता है उन्हें Ingredients कहते हैं, ठीक है। तो Ingredients क्या हो सकते हैं, जैसे कि एक्टिविटी 2 में हम देखते हैं, इसकी जो टेबल है 1.2, इसमें देखेंगे लिखा हुआ है रोटी और चपाती, ये क्या है, Food आइटम है, ठीक है। रोटी चपाती के Ingredients क्या हैं? चपाती बनाने के लिए हमें आटा चाहिए होता है और वाटर चाहिए होता है, तो आटा और वाटर इसके इंग्रेडिएंट हो गए। इस तरह से दाल है, दाल पल्सेस, इसके लिए हमें क्या Ingredients चाहिए, पल्सेस, वाटर, सॉल्ट, ऑयल, घी, स्पाइसेस। जितने भी स्पाइसेस हैं वो हम अपनी तरह से यूज़ कर सकते हैं। हमें जिस तरह की दाल बनानी है, मिर्च डालनी है, नहीं डालनी है, तो उस तरीके के उसके Ingredients प्लस और माइनस हो जाएंगे, मतलब उसमें ऐड भी हो सकते हैं, उसमें से हटा भी सकते हैं। अगर हम सिंपल दाल खानी है, हमें ज़्यादा स्पाइसेस नहीं डालने, नमक हल्दी डाल के हम दाल बना सकते हैं। और हमें स्पाइसी बनानी है, उसमें छोंक भी लगाना है, तो अनियन भी चाहिए, टोमेटो भी चाहिए, चिली भी चाहिए, तो इस तरीके से इसके Ingredients बढ़ और कम सकते हैं, ठीक है। इस तरह से अगर हमें पुलाव बनाना है, पुलाव बनाने के लिए हमें कौन-कौन सी Ingredients की ज़रूरत होगी, तो पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले तो राइस चाहिए, वाटर चाहिए, फिर पुलाव सब डाल रहे हैं तो हम वेजिटेबल्स तो होंगे ही होंगे, उसमें वेजिटेबल चाहिए, स्पाइसेस चाहिए, घी चाहिए, ऑयल, घी ऑयल जो भी आप यूज़ करेंगे वो चाहिए इसके लिए। दूसरा, अगर हम खिचड़ी बना रहे हैं तो हमें उसमें चावल, दाल, ये सारी चीज़ें यूज़ होंगी और स्पाइसेस यूज़ होंगे। हम उसमें छोंक लगा के बना रहे हैं, बिना छोंक के बना रहे हैं, मतलब फ्राई कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, तो उस तरीके से उसके Ingredients बढ़ और कम सकते हैं। मतलब उस चीज़ को, Food आइटम को बनाने के लिए जिन चीज़ों की भी ज़रूरत होगी वो सारे उसके Ingredients होंगे, ठीक है।
अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, Food materials and sources. अब Food material sources क्या हैं? जो भी Food आइटम हमें किसी सोर्स से, किस सोर्स से प्राप्त हो रहा है उसे कहेंगे हम उस Food आइटम का सोर्स, उस Food मटेरियल का सोर्स। अब जैसे कि हमारे पास है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, तो फ्रूट और वेजिटेबल्स कहाँ से प्राप्त होते हैं? प्लांट से। प्लांट ही तो देते हैं फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स, ठीक है। Where do they come from? Plant, of course plant से ही मिलते हैं। What are the source of rice और वीट? अब राइस और वीट के सोर्सेज क्या हैं? ये पैडी फील्ड होते हैं जो जहाँ पे हम राइस और वीट के प्लांट्स ग्रो करते हैं, इनको हम रोज में लगाते हैं इस तरीके से, और इसे हम बाद में राइस और वीट निकालते हैं। ये हो गए पैडी फील्ड, इसको कहेंगे राइस का फील्ड होता है पैडी फील्ड, और वीट फील्ड होते हैं वो इसी तरीके से होते हैं। इनसे हमें राइस और वीट मिलते हैं, और जितने भी हमारे ग्रेन्स हैं वो उनके फील्ड इसी तरीके से होते हैं, ठीक है। अब आती है बात कि हमें जो एनिमल sources हैं, ये तो प्लांट sources हो गए, जो फ्रूट हैं, वेजिटेबल्स हैं, ग्रेन्स हैं, स्पाइसेस हैं, ये सारे हमें प्लांट सोर्स से मिलते हैं। अब हो गए animal sources क्या हैं, तो जो हमारे Food item like milks, eggs and meats which come from animals, जो कि एनिमल से मिलते हैं। कौन कौन से एनिमल से मिलते हैं? मिल्क मिलता है, एग मिलते हैं, मिल्क, एग्स एंड मीट कहाँ से मिलते हैं? एनिमल से मिलते हैं, ठीक है। अब जो एग है, एग कौन प्रोड्यूस करता है? हैन प्रोड्यूस करती है। और जो मिल्क है, मिल्क किससे मिलता है? बफेलो से, काउ से, मोस्टली बफेलो का ही हम यूज़ करते हैं, काउ से मिलता है, गोट से मिलता है, ठीक है। अब ऐसा कौन सा और एनिमल है जो कि मिल्क प्रोड्यूस कर सकता है, जिसका हम मिल्क यूज कर सकते हैं? आपको शीप, शीप से भी हमें मिल्क मिलता है। और ऐसा कौन सा प्लांट है जिससे हमें मिल्क मिलता है? सोयाबीन। ऑफकोर्स सोयाबीन से हमें मिल्क प्रोड्यूस होता है जो कि प्लांट सोर्स है, ठीक है। अब जो मिल्क है, मिल्क के प्रोडक्ट कौन कौन से होते हैं? वाटर, क्रीम, चीज, कर्ड, जो कि हमें एनिमल से ही मिलते हैं, क्योंकि मिल्क के थ्रू मिलते हैं तो ये हमें एनिमल से ही मिलते हैं, ठीक है। अब इसमें टेबल नंबर थ्री में देखेंगे हम ingredients used to prepare food item and their sources. अब इडली है, इडली का Ingredients क्या है? इडली बनाने में क्या क्या यूज होता है? राइस, उड़द दाल, साल्ट एंड वाटर। तो राइस हमें किससे प्राप्त होता है? प्लांट से। प्लांट इसका सोर्स। और उड़द दाल का भी सोर्स क्या है? प्लांट। प्लांट से हमें उड़द दाल भी प्रोड्यूस होती है। साल्ट जो है, साल्ट रॉक से प्रोड्यूस होता है, इसकी पहाड़ियाँ होती हैं, मतलब पत्थर होते हैं जिनसे कि हमें ये सॉल्ट प्राप्त होता है। वाटर, वाटर कहाँ से? रिवर से मिलता है, ऑफकोर्स रिवर से ही मिलेगा क्योंकि रिवर में ही वाटर होता है।
फिर हो गया चिकन करी। चिकन करी में क्या होता है, चिकन, इसके जो Ingredients हैं वो चिकन है, स्पाइसेस हैं, ऑयल, घी है, वाटर है, ठीक है। तो जो चिकन है, चिकन का सोर्स क्या है, एनिमल। स्पाइसेस का सोर्स क्या है, प्लांट। ऑयल और घी, जो ऑयल है अगर आप ऑयल यूज़ करें तो प्लांट से हमें ऑयल मिलते हैं, जो प्लांट के सीड्स होते हैं उनसे ऑयल प्रोड्यूस होता है। और घी, अगर हम घी यूज़ करें तो वो एनिमल सोर्स है उसका, क्योंकि घी हमें किससे मिलता है, मिल्क जो हम मिलता है, मिल्क मिलता है हमें बफेलो काउ गोट से, और उस मिल्क से हम घी निकाल सकते हैं। उसकी जो क्रीम होती है उसे हम कलेक्ट करते करते उससे हम घी निकालते हैं, तो ये हमें एनिमल से प्राप्त होता है। वाटर, वाटर तो ऑफकोर्स रिवर्स है, जहाँ पे वाटर का सोर्स है वहाँ से हमें वाटर मिलेगा। अब एक खीर अगर हम बना रहे हैं तो खीर के Ingredients क्या क्या हैं। खीर के Ingredients हैं मिल्क, राइस और शुगर। अगर हम राइस की खीर बना रहे हैं, अगर हम किसी और चीज़ की खीर बना रहे हैं तो मेनली वही Ingredients होंगे उसके, जैसे सेवई की भी खीर बनती है और भी चीज़ की खीर बनती है तो उसके Ingredients वो आ जाएगा राइस की जगह। लेकिन मिल्क और शुगर तो कंपलसरी है। तो मिल्क जो है एनिमल सोर्स है, और जो हम इसमें बीच में राइस इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं वो प्लांट सोर्स है। और शुगर क्या है, शुगर भी प्लांट सोर्स है। या शुगर किससे मिलता है, शुगर केन से मिलता है, ठीक है। तो ये प्लांट से और मिल्क एनिमल से। अगर हम इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर रहे हैं तो ड्राई फ्रूट भी हमें कहाँ से मिलेंगे, प्लांट से मिलते हैं ड्राई फ्रूट्स, ठीक है। अब इसके बाद में आते हैं plant parts and animal produce as food, sorry plant parts and animal products as food, ठीक है। तो प्लांट के पार्ट, पहले तो प्लांट के पार्ट समझ लेते हैं कौन कौन से पार्ट्स होते हैं। जो सॉइल के अंदर होता है, जमीन के अंदर होता है, उसको कहते हैं हम रूट, जड़, ओके। अब जो रूट के बाहर मतलब सॉइल के बाहर आता है, जो कि एरियल होता है, मतलब हवा में होता है, उसको कहते हैं हम सूट। ये पूरा क्या होता है, सूट सिस्टम, और ये वाला पूरा होता है रूट सिस्टम। रूट में ये जो स्टेम के पास से ये मोटी वाली, ये कहलाती है प्राइमरी रूट, और इस रूट से ये अलग अलग ब्रांचेस निकलती हैं, इनको हम कहते हैं सेकेंडरी रूट, ठीक है। ये क्या है, सेकेंडरी रूट है, और ये प्राइमरी रूट है पूरी, ठीक है। ऊपर हम सूट सिस्टम में देखेंगे, सूट सिस्टम में यहाँ पे ये पूरा स्टेम शुरू हो जाता है। स्टेम से अगर हम और भी स्टेम्स की ब्रांचेस निकली उनको स्टेम ब्रांच कहते हैं। दो स्टेम के बीच की जगह दो नोट हैं, यहाँ पे गांठे सी होती हैं, इनकी नोट से होते हैं, उनके बीच की जगह को इंटरनोड कहते हैं। ये देखो जहाँ से ब्रांच निकलती है उस उधर पे नोट कहते हैं ये, और या लीफ निकलती है उस जगह को नोड कहते हैं, ठीक है। और इन दो नोड के बीच की जगह को इंटरनोड कहते हैं। ये लीफ हो गए, ठीक है, ये फ्लावर्स हो गए और ये फ्लावर्स की बर्ड्स हो गई, ये ग्रीन, ये छोटे छोटे से क्या है, बर्ड्स हैं। और ये क्या है, फ्रूट है, फ्रूट, और ये फ्लावर्स हैं। ठीक है, ये तो हमने समझ लिया कि प्लांट पार्ट कौन से होते हैं। अब इसमें प्लांट पार्ट में एडिबल पार्ट कौन कौन से हैं, तो रूट, कुछ प्लांट्स की रूट्स एडिबल होती हैं, जैसे कि रेडिश हो गया, कैरेट हो गया, ये क्या है, रूट है। ठीक है, तो ये एडिबल पार्ट हो गए रूट इसके। अब जो आ, मूली है, रेडिश है, रेडिश के एडिबल पार्ट क्या होता है, रूट होता है। और दूसरा जो रेडिश होती है उसकी लीव्स होती हैं, जो ऊपर बाहर एरियल होती हैं वो लीव्स होती हैं उसकी, वो भी एडिबल होती है, उनकी भी सब्जी बनाई जाती है। और मूली तो हम सैलेड में भी खाते हैं, ठीक है ना, और इसके परांठे भी बनाते हैं और सब्जी भी बनाते हैं, वो तो यूज़ होती है, और साथ में इसकी लीव्स भी यूज़ करते हैं। इसके दो पार्ट हैं, ऐसा प्लांट है, इसके दो पार्ट एडिबल होते हैं, तो लीफ, दूसरा स्टेम, वो सॉरी रूट। ठीक है, अब इसके बाद में हम ऊपर जाते हैं और इसी तरीके से दूसरा पम्पकिन है। पम्पकिन क्या है, फ्रूट है, एक प्लांट का फ्रूट होता है पम्पकिन। ठीक है, तो जो पम्पकिन होता है वो पम्पकिन एडिबल है, और इसके जो फ्लावर्स होते हैं कुछ, उन फ्लावर्स को हम डिप करके राइस पेस्ट में फ्राई करते हैं और वो भी हमारे एडिबल पार्ट होता है, उसे हम खा सकते हैं। ठीक है, एक डिश बन जाती है इससे। Some plant have two or more edible. Edible part मतलब क्या होता है, जो खाने योग्य है, जिसे हम खा सकते हैं उसे कहते हैं एडिबल, जिसे हम खा सकते हैं उसे हम कहते हैं एडिबल। तो some plant have two or more edible parts. Seeds of mustard plant, mustard plant ऐसा प्लांट, इसके दो पार्ट एडिबल होते हैं। नंबर एक सीड। सीड का हम यूज़ कैसे करते हैं, स्पाइसेस के रूप में भी यूज़ करते हैं, और सीड जो मस्टर्ड प्लांट के सीड्स होते हैं उनसे ऑयल भी प्रोड्यूस होता है। और जो मस्टर्ड प्लांट के सीड्स के ऑयल प्रोड्यूस होने के बाद में इसका जो केक बच जाता है, जो वेस्ट बच जाता है, उसको जो हमारे एनिमल्स हैं वो खाते हैं, तो इसे हम कहते हैं ऑयल केक। ठीक है, अब जो इसके प्लांट्स की लीव्स होती है मस्टर्ड प्लांट की, उससे साग बनाया जाता है, जो सरसों का साग कहलाता है, जो कि पंजाब में बहुत ज़्यादा खाया जाता है। पंजाब में मक्का और सरसों का, मक्के की रोटी और सरसों का साग फेमस होता है। तो इसके दो पार्ट हो गए एडिबल, एक तो सीड्स और दूसरा मस्टर्ड लीफ। ठीक है, can you think of the different part of banana plant that are use as food? तो बनाना प्लांट, उसके जो बनाना होते हैं, बनाना उनको हम खाते हैं, जो पके हुए होते हैं उन्हें हम खाते हैं, और जो कच्चे बनाना होते हैं उनकी सब्जी भी बनाते हैं। और जो बनाना की लीव्स होती हैं उनके हम पूजा में भी यूज़ करते हैं और उनका हम यूज़ करते हैं खाना को सर्व करने में, जैसे कि साउथ इंडिया में खाने को सर्व करते हैं किसके साथ में, लीफ के साथ में। ठीक है, केरल में बनाना से। ठीक है, अब देखते हैं हम table number 1.4, plant part as food. अब ब्रिंजल करी है, ब्रिंजल करी में जो इंग्रेडिएंट है और प्लांट सोर्स है कौन है? Brinjal. Chilli as a spice, chilli spice के रूप में यूज है, एनी अदर स्पाइसेस इसमें यूज हुए। तो जो आपका ब्रिंजल है वो क्या है? फ्रूट है। और चिली क्या है? ये भी फ्रूट है। Oil from groundnut, mustard, soybean, इसमें हमने जो बनाने के लिए ऑयल यूज़ किया वो हमें प्लांट सोर्स से ही प्राप्त हुआ। वो प्लांट के सोर्स कौन से? सीड से प्राप्त हुआ। तो from groundnut, mustard, soybean, any other plants, seed है इसका Ingredients, plant part. ओके, अब हम देखते हैं एक्टिविटी नंबर 4। सबसे पहले इस चित्र में देखेंगे, इसमें बताया गया है कि सारे ही प्लांट को हम खा नहीं सकते, उनमें से कुछ प्लांट कैसे होते हैं? पॉइजनस होते हैं। Do not try to taste unknown plants around you to see if they are edible. Some plants could be poisonous. मतलब सारे ही प्लांट को हम नहीं खा सकते, जिनको हम जानते नहीं उन्हें हमें टेस्ट नहीं करना चाहिए। हो सकता है वो पॉइजनस हो, हो सकता नहीं भी हो। From all the food items you have listed in the table 1.3, choose those items whose ingredients are obtained from plant, which part of a plant. Identify these and list the food items and plant parts as shown in the table 1.4. जो हमने करा था अभी 1.4 इस टेबल में ये सारे हैं। इसी तरीके से हमें और भी Plant parts पता करने हैं जिनके, जैसे कि कोई भी है, जैसे गोभी की सब्जी है, गोभी आलू की सब्जी है, तो उसमें हमने कौन-कौन से Ingredients यूज़ किए और उनके Plant parts कौन से उसमें हैं। जैसे आलू गोभी लिया तो गोभी क्या है, प्लांट का फ्रू-, फ्लावर वाला पार्ट है, और इसके आलू जो है वो स्टेम है, जो कि, अ, कैसे होते हैं, स्टेम है जो भूमि के अंदर, जो ज़मीन के अंदर होते हैं, वो आलू के आलू है वो स्टेम हो गया। अब इसमें हमने ऑयल यूज़ करा, वो सीड से हमें मिला। अब इसके बाद में हमने इसमें मसाले स्पाइसेस यूज़ करे, तो कुछ तो सीड्स होते हैं, कुछ मतलब ये सारी चीज़ें प्लांट से ही मिलती हैं। एक्टिविटी 5 में देखेंगे कि जो मूंग दाल है, मूंग दाल को हमने वाटर में सोक किया एक दिन के लिए। उसके बाद जब ये अच्छे से सोक हो जाएगी, इसका वाटर स्ट्रेनर की सहायता से ड्रेन कर देंगे। जब इसका वाटर ड्रेन कर देंगे तो इसमें को फिर हम क्या करते हैं, मसलिन क्लॉथ में बांध के रख देते हैं। 1 डे के लिए, 2 डे के लिए, ये टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। अगर टेम्परेचर ज़्यादा है तो ये 1 डे में ही स्प्राउटेड हो जाएगी, और अगर टेम्परेचर कम है तो इसको हो सकता है 2 डेज़ भी लग जाए स्प्राउट होने में, तो वो वहाँ के वेदर पे डिपेंड करेगा, ठीक है। अब जब ये इस, 2 दिन बाद, एक दिन बाद जब हम इसे देखेंगे तो इसमें ये वाइट वाइट से सीडलिंग निकली हुई होंगी।
ठीक है, इनको ही हम क्या कहते हैं? स्प्राउट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? स्प्राउट्स कहते हैं। ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। इनको स्नैक्स के रूप में खाया जाता है। इनमें हरी चटनी हरी चटनी मिलाकर भी, ग्रीन चिली मिलाकर और धनिया स्पाइसेस मिलाकर इनको स्नैक्स के रूप में खाया जाता है। इसी तरीके से जो चने होते हैं, इन चनों को भी स्प्राउट्स बना सकते हैं और इनको भी स्नैक्स के रूप में खाया जा सकता है। बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। अब होता है नेक्टर क्या है। अब नेक्टर क्या है? जो फ्लावर्स होते हैं, फ्लावर्स का बीज का मकरंद जिनसे सुगंध निकलती है, वही जूस नेक्टर कहलाता है। ठीक है, इसको बीज होती हैं जो, वो इस जूस को कलेक्ट करती हैं और इनके भी हाइव्स होते हैं उसमें जाके ये इनको इकट्ठा करती रहती है, कलेक्ट करती रहती हैं और इससे ये हनी में कन्वर्ट कर देती हैं, जिसे ये साल भर स्टोर कर सकती हैं। जो लोग शहद निकालते हैं वो इस छत्ते को निकाल लेते हैं, उसमें से बीज का जो भी स्वीट जूस इकट्ठा किया है वो हनी के रूप में हमें प्राप्त हो जाता है। व्हाट डू एनिमल ईट, मतलब एनिमल्स क्या खाते हैं उसके आधार पर उनको कितने तरीके से डिवाइड किया गया है एनिमल्स। अब इस चित्र में देखते हैं, इसमें कौन बना है? स्क्विरल बनी है, गिलहरी। ये क्या खा रही है? ये दाने खा रही है, गेहूं के, चने के, जो भी दाने इसको मिल रहे हैं, ग्रेन्स मिल रहे हैं, वो ये खा रही है। ये फ्रूट्स भी खाती है। ठीक है, इसी तरीके से पिजन, आपने देखे होंगे, बर्ड्स देखे होंगे, वो क्या खाती हैं? वो भी इसी तरीके से दाने खाती हैं। हम लोग गर्मियों में भी डालते हैं और भी डालते हैं, उनके लिए दाने डाल देते हैं चिड़ियों के लिए, या फिर हमने कभी गेहूँ सुखाए हैं तो उसमें वो आके इनको खाती हैं। तो हमने देखा ही होगा कि वो क्या खाते हैं, जो भी बर्ड्स होती हैं वो क्या खाती हैं। लिजार्ड, हमारे घर में जो छिपकलियाँ होती हैं वो छोटे-छोटे इंसेक्ट्स को खाती हैं। इस तरह से हम टेबल नंबर 1.5 में भी देखेंगे। बफेलो है, बफेलो क्या खाती है? ग्रास खाती है, ऑयल केक खाती है, हे खाती है और ग्रेन्स खाती है। ऑयल केक क्या है? मैंने आपको पहले भी बताया था, ऑयल केक होता है जो मस्टर्ड सीड होता है, उस मस्टर्ड सीड होते हैं उसमें से जब ऑयल निकाल लिया जाता है, मस्टर्ड ऑयल निकाल लिया जाता है, उसके बाद में जो वेस्ट बचता है उसे कहते हैं, क्या कहते हैं उसे? ऑयल केक। ये हम इन एनिमल्स को खाने को देते हैं जो कि Herbivores होते हैं। कैट, कैट क्या खाती है? स्मॉल एनिमल्स को खाती है। रैट होता है जैसे रैट को खाती है, और भी उससे छोटे एनिमल्स हैं, अगर वो गिलहरी को पकड़ सकती है तो गिलहरी को भी खा सकती है। बर्ड्स को खाती है और मिल्क भी पीती है। तो मिल्क भी क्या है? एनिमल सोर्स ही है। तो मतलब कि कैट जो है वो कैसी होती है?
Carnivores होती है। Herbivores नहीं, carnivores होती है, क्योंकि ये सिर्फ एनिमल्स पर डिपेंड होती है। रैट, रैट क्या होता है? सिर्फ प्लांट sources से रिलेटेड चीज़ें ही खाता है, तो ये रैट कैसा है? Herbivores ही है। इस तरह से लायन, लायन क्या करता है? शिकार करता है और दूसरे एनिमल्स को खाता है, तो ये क्या हुआ? Carnivores हो गया। टाइगर, ये भी दूसरे एनिमल्स को ईट करता है, तो ये भी carnivores हो गया। स्पाइडर, स्पाइडर भी छोटे छोटे से कीड़े मकोड़ों को खाता है, तो ये भी क्या हो गया? Carnivores हो गया। हाउस लिजार्ड्स, ये भी एनिम छोटे से इंसेक्ट्स को खाती है, तो ये भी carnivores होगी। काउ, काउ क्या खाती है? ग्रास खाती है, ऑयल केक खाती है, ये खाती है, ग्रीन खाती है, तो ये Herbivores है। ह्यूमन बींग्स, ये तो Herbivores हो, भी को भी खाते हैं, ठीक है। और ये क्या करते हैं? ये प्लांट्स के sources से भी प्राप्त चीज़ों को खाते हैं और ये एनिमल्स को भी खाते हैं, तो ये कैसे हो गए? Herbivores हो गए। ह्यूमन बीइंग। बटरफ्लाई, ये भी Herbivores है, ये प्लांट नेक्टर्स को कलेक्ट करती है। और क्रो, क्रो क्या होता है? Carnivores होता है। ए-, एक तरीके से कह सकते हैं omnivores है क्रो, क्योंकि क्रो क्या करता है? रोटी भी खाता है, दाने भी खाता है और मीट भी खाता है, ठीक है। इस तरह से और भी हो सकते हैं। अब है Herbivores कौन होते हैं, ये एक्टिविटी सेवन में Herbivores कौन होते हैं? जो ग्रुप वन, मतलब जो प्लांट्स हो, कुछ एनिमल्स होते हैं जिनको जो प्लांट्स को खाते हैं, ठीक है, जो प्लांट्स को खाते हैं उन्हें कहते हैं Herbivores. और जो एनिमल्स किसे खाते हैं? Herbivores को खाते हैं, उनको कहते हैं carnivores. जो दूसरे एनिमल्स को खाते हैं उनको कहते हैं carnivores. और जो हर्बी, जो प्लांट्स पार्ट, Herbivores और carnivores, इन तीनों को खाते हैं उनको कहते हैं omnivores या सर्वाहारी कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं, Hindi में कहते हैं सर्वाहारी, ठीक है। अब हम टेबल नंबर 1.6 में देखेंगे Herbivores कौन होती है? काउ। काउ Herbivores होती है क्योंकि प्लांट सोर्स से रिलेटेड चीज़ें खाती है। Carnivores लायन होता है, लायन एनिमल्स का शिकार करके उसे खाता है। और omnivores डॉग, डॉग, डॉग रोटी भी खाता है, बिस्किट भी खाता है और दूसरे एनिमल्स को भी खाता है, तो ये क्या हो गया? Omnivores हो गया, ठीक है। आपका ये चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसके कीवर्ड्स और देख लेते हैं। Ingredients क्या होते हैं? Ingredients क्या होते हैं? जो प्लांट, जो Food आइटम्स होता है उस Food आइटम को बनाने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है उनको कहते हैं Ingredients, ठीक है। एडिबल पार्ट, एडिबल्स वो होते हैं जो ईटेबल होते हैं, जिनको जो खाने योग्य होते हैं उनको कहते हैं एडिबल। नेक्टर जो प्लांट का फ्लावर्स का जो स्वीट जूस होता है उसे नेक्टर कहते हैं। स्प्राउटेड सीड, जब सीड में से स्प्राउट्स निकलते हैं, जड़ें सीड वाइट वाइट निकलने लगती हैं, उनको कहते हैं स्प्राउटेड सीड, जो कि नेक्स्ट प्लांट बनने के लिए तैयार होता है। Herbivores, Herbivores जो प्लांट को खाते हैं, Plant parts खाते हैं, उनको कहते हैं Herbivores. carnivores जो Herbivores को खाते हैं और omnivores जो प्लांट पार्ट, Herbivores, carnivores को खाते हैं, उन्हें कहते हैं omnivores. आपका यहाँ पर ये चैप्टर कंप्लीट होता है। आगे की वीडियो में आपको इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर और कॉम्पिटिटिव क्वेश्चन आंसर जो इस चैप्टर से रिलेटेड है उसकी लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। Thank you.